दोस्तो सब्स्क्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन को दबाएए मेरे चैनल के लिटीज वीडियो सब से पहले देखने की लिए नमस्कार दोस्तो मेरा नाम हम किशौर अप्लाईब हो मेरे चैनल पर यानि किशौर कुमार बैनर जी पर इस चैनल में हम तीन तरीके के वीडियोज लाते हैं एक न्यूज, दो ट्रावल वीडियोज, तीन ड्रामाज तो रिसेंटली दुर्गापूजा खतम हुआ है, तो हैपी दशेहरा आप सब को और आज मैंने सोचा क्यों ना एक ऐसा वीडियो बना जाए जिससे सब की हल्प आज हम इस वीडियो में एक ऐसे एप के बारे में बात करने वाले हैं जिसके थुरू आप घर बैठे, पैसे कमा सकते हो जैसे कि हमको पता है कि कुछ वेबसाइट भी होती है वैसे, फ्रीलैंसर या फिर अपवर्प, जिनके थुरू हम अर्ण कर सकते हैं घर बैठे ही उसी तरीका का एप आ चुका है इंडिया में और वो प्ले स्टोर में उपलब्ध है, उसका नाम है एस बाई, जैसा कि आप देख पा रहे हो पर ये एस बाई काम कैसे करता है? एस बाई में, दो साइनफ ब्रोसीडियूर से एता है एक सेलर साइट या फिर फ्रीलैंसर साइट जो स्किल्ल प्रोवाइट करता है और एक साइड होता है, बायर साइट या क stessoण का साइट जो companies sign up करते हैं और jobs provide करते हैं आप सोच रहे होंगे कि इन jobs को करने के लिए हमें क्या skills चाहिए होंगे कि हम घर बैटके earn कर सके तो इस वीडियो में मैं आपको इस app का full tutorial देने वाला हूँ और हम देखेंगे कि जो companies ये job post करती है वो किस तरीके के skills चाहती है हमसे वह हम आगे app के tutorial में देख पाएंगे और शुरू करने से पहले ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप ऐसे important news videos, travel videos और dramas regular basis पे देखना चाहते हो तो subscribe कर लो चैनल को और पेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा तो चलिए आगे app में सिधा जाते तो दोस्तों जो आपके local area के freelancing companies है जो job provide करते है और pan-india basis उसी के jobs आपको मिलते है मतब इंडिया-based jobs आपको मिलेंगे तो Google Play में जाहिए और सबसे पहले हमें लिखना परेगा is by जैसा आप देख पा रहे हो और ये जो है पहले जो option आता है वही आपको खोल देना है और इंस्टॉल कर लेना है मेरा इंस्टॉल क्या हुआ है अल्रेडी वहाँ sign up का procedure रहेगा और आप से आपका number और आपका address मांगा जाएगा तो आप वह complete करके as a freelancer आप apply करोगे आप services प्रोवाइड कर रहे हो उस site से आप apply करोगे तो फिर आपको open करना है जैसा आप देख पा रहे हो और application open होगा कि अभी open हो रहा है तो कुछ इस प्रकार का दिखेगा तो मैं पहले अपना profile दिखा देता हूं आपको तो यह रहा profile हमारा तो यहां आप देख पाओगे कि क्या skills आपको लगेंगी यह jobs को complete करने के लिए जैसे कि मैंने यहां लिखा हूआ है skills web content, article blog writing, graphic designing, creative presentation, illustration, SEO, SMM यह सारे जो है इस तरीके के jobs यहां आते आप देख पाओगे आगे तो इस तरीके का कुछ रहेगा ऊपर रहेगा दिया हुआ है image का जगा और about section है जहां पर आप अपना छोटा मोटा लिख पाओगे जैसे कि मैंने लिखा है 3 years का experience है digital marketing में और YouTube content creator हूँ और designing websites और graphic designs भी कर लेता हूँ तो उस तरीके का पहले job search कर लोगे और उसके बाद उस प्रकार से उसे profile को complete करोगे तो back करते है और अब आपको खोजना है jobs किस तरीके का आता है तो सबसे पहले यहाँ एस बाई में आपको GPS के थूभी आपके location के इर्दगिर्द companies jobs provide कर लिए कि नहीं वो आप देख सकते हो उसके लिए आपको ऊपर देखिए browse के पास दिया हुए search यहाँ से directly skills लिखके आप job search कर सकते हो उसी के पास में दिया हुए GPS का option तो इसमें करने जब आप क्लिक करते हो तो आप देख पा रहे हो कि मेरा area मुझे दिखा रहा है और कोलकाता में क्यूंकि यह app नया है तो अभी freelancing jobs जो companies है वो enroll कर रही है धीरे धीरे आ जाएंगी अभी कोलकाता में मेरे GPS location के मताबिक है नहीं companies जो provide कर रहे हैं मगर इंडिया base में है और आप remote base काम कर सकते हो तो इ इसमें आपको option select करने को मिलता है देखिए category select करने के मिलता है वह है skills का category वहाँ पे दिया हुआ है web, mobile and software, IT, networking, data, science, engineering, design, creative, writing, translation, legal, admin, support बहुत कुछ है तो यह सब है skills आपको जो आता है उसी को आप click करके आप खोच सकते हो और यहाँ पे आप by location भी search कर सकते हो और remotely काम करना ह या जाके भी आपका लेके आ सकते हो काम projects तो उसके लिए है तो बस आपको इसके बाद apply कर देना है और apply कर देना पर browse jobs आएंगे तो जैसे कि आप देख पा रहे हो designer for a iPad application पहला वाला है job वहाँ dollar के मताबिक आपको payment मिल रहा है और नीचे आपको rupees के हिसाब से भी दिया रहे तो यह देखे जैसे social media influencers needed 2K to 15K देंगे वो लोग तो help with bookkeeping कुछ इस तरीके का रहता है तो मैं एक job में आपको घुशा के दिखा देता हूं कि किस तरीके का आपको किस तरीके से bid को submit करना पड़ता है तो यहाँ जैसे कि दिया हुआ है कि edit resume और 10-30 दिया हुआ है तो मैं इस start I am seeking someone experienced in recruitment to edit my resume and emphasize my skills and experience तो उन्हें यह चाहिए उपर आप देख पा रहे हो कि completion date दिया हुआ है और number of bids भी दिया हुआ है वह आप देख पाओगे और नीचे आपको दिखेगा कि एक जगा रहता है जहाँ आप type कर सकते हो वह है बाद वाला step जब आप submit कर लेते हो proposal और उसक 30 था तो आपको ऐसा bid रखना है जिसमें आपको लगे कि company आपका bid amount भी देखके क्यूंकि price बहुत important होता है तो आपका bid amount देखके वह आपको दे दे काम तो full 30 अगर आप देते हो तो शायद कोई और experience वाला आ जाए और आपसे ज़्यादा अच्छा रहे तो उसी को company provide करेगी वह हो सकता है ऐसे chances हो तो near about रखना चाहिए जैसे कि यहाँ आप देख पार हो कि मैंने 25 रखा है तो यहाँ directly लिख दिया कि you will receive 21.25 और ace by by fee 3.75 ले लेगा नीचे दिया हुए timeline और timeline हमें का मतलब है कि आप कितने समय में आप job को complete करके दे पाओगे तो आपके हिसाब से है कि resume आपको edit करने में कितना time लगेगा mostly one week में हो जाता है और next आता है cover letter अब cover letter में लिखना है कि sir madam जो भी है यहाँ एक आपको इंट्रो देदा पर के that I have experience of two to three years अगर आप फ्रेशर हो तो फ्रेशर ही दीजिएगा two to three years in content writing और I have written articles for these websites अब अगर आप ने आपका experience है इसमें तो आप दो अगर नहीं है तो फ्रेशर ही लिख सकते हो कि आप opportunities खोज रहे हो I want to enhance my skills इस तरीके का तो website में अगर आपके पास websites है तो यहां मैंने have spelling mistake किया है तो यहां आपके बस website से तो आप दिखा सकते हो last में आपको लिखना पड़ेगा कि it will be a great opportunity if I get this job and it will be a great learning experience तो देके आपको सिर्फ submit कर देना है तो इस तरीके से आपका proposal submit हो जाएगा और उसके बाद एक पीछे जाके यहां बस एक type करके message दे दिजेगा कि sir maim I have submitted my proposal kindly check it it will be great working with you इस तरीके का तो in total ऐसा रहता है और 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 भी कुछ दिखा देता हो कि धीरे धीरे आपको क्या करना परेगा कि left side में जो बटन है उसमें क्लिक करने से आप देख पा रहे हो कि dashboard है और इस dashboard में आपको मिलेगा कि आप जो bits किये हो उसके review होते रहेंगे तो वहाँ आपको दिखेगा कि आपने जो प्रोपोजल्स सम्मिट किये है वहाँ का review वह review हो रहा है अगर review हो जाए जब review हो जाएगा तभी आपके पास एक message आएगा mail के through भी आएगा और app में भी आएगा तो dashboard में जाके आप वह देख पाओगे directly और और invitations में उसके बाद आप उनके साथ chat कर पाओगे और आप project ले पाओगे कि क्या क्या काम करना है तो freelancer हो upwork हो या फिर ASBI हो कोई भी platform हो यहाँ पर सबसे safe होता है कि इसी का chat option आप लेके इसी पर काम करो क्यूंकि आप अगर कुछ companies ऐसी होती है कि आपको अलग लेके जाने की कोशिश करेंगे कि आपका mail id दीजिए आपका skype id दीजिए आपका FB account का profile name दीजिए तो उस तरीके का रहता है तो वहाँ जाके वो लोग बहुत जादा negotiate करेंगे या फिर पैसा नहीं आप काम provide करते हो और is by फिर पैसा काटके अपना fees रखके आपको पैसा deliver करता है तो सबसे अच्छा है कि आप इसी checkbox का इस्तमाल करो और यही recommended है और यहाँ देख पा रहे हो आप earnings का option है तो earnings में आप जैसा देख पा रहे हो कि add new payment method आप कर सकते हो दो option है bank account या PayPal जिसके through करन दे सकते हो तो कुछ इसी तरीके से आपको job search करनी है यहाँ और आप India based jobs आपको मिलेंगी work from home मिलेंगी तो आप आराम से यहाँ job search करो अपने skill के मुताबिक और आप आराम से earn कर पाओगे और recommended है कि जिस तरीके का मैंने steps बता है उसी तरीके से follow करके आप कीजिए पहला bid वो पहले occasion का बात है वो तो पहली बार जब आपको वो job मिल जाएगा उसके बाद आपके rating review आने शुरू हो जाएगे और जैसे ही आपका profile build होते रहेगा build होते रहेगा build होते रहेगा आपको automatically आपके जो आप bid submit करोगे वो आपका profile check करेगा company और उनको अच्छा लगेगा तो मै आशा करता हूं कि आप एस भाई के थ्रू अच्छा खासा earn कर पाओ और आपका जो need है work from home के थ्रू आप जो कमाना चाते हो वो आप कमा पाओ बहुत लोगों का ऐसा होता है कि वो बाहर जाके काम नहीं कर सकते तो यह opportunity है दो एस भाई बहुत ही नया platform है अभी और वहाँ प आपको फ्यूचर में बहुत बहुत ही जादा मुनाफ़ा मिलेगा और बहुत ही जादा आपको help मिलेगा क्योंकि is by अब नया है धिरे धिरे उसमें उसको companies जानेंगी और और companies जुडेंगी तो आगे future bright है इसका तो जुडिये और earn करना start कर दीजे दोस्तों होब आपको इस वीडियो से help मिले और अगर आपको कोई confusion हो तो नीचे दिया हुआ है मेरा mail ID आप बे फिकर होके मुझे mail कीजिए तो यही पर करता हूँ आज का वीडियो and next drama आने वाला है तब तक के लिए subscribe कर ले चैनल को और bell icon को दबाना मत भूलिएगा टाटा हुआ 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 है